पिथौरागढ़ में बादल फटने से कोहराम, मलबे में दबे सात लोग, प्रशासन का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। आप मुख्यमंत्री प्रत्याशी कर्नल कोटियाल ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस, स्वास्थ्य को लेकर कैग रिपोर्ट के आधार पर सरकार पर उठाए सवाल, कहा आज भी अस्पतालों में डॉक्टरों दवाइयों की कमी। गढ़वाल मंडल मीडिया प्रभारी गरिमा दसौनी का सरकार पर वार, कहा सरकार के पास कर्मचारियों को तनख्वाह देने तक के पैसे नहीं, लगातार बाजार से ले रही उधार। देश भर में श्री कृष्ण जन्माष्टमी की धूम, धर्मनगरी हरिद्वार में धूमधाम से मनाया जा रहा पर्व, मंदिरों में सुबह से श्रद्धालुओं का लगा तांता। नमस्कार, स्वागत है आपका उत्तराखंड लाइव में, मैं हूं आपके साथ नुपुर सक्सेना। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने रानी पोखरी के टूटे पुल का आज स्थलीय निरीक्षण करते हुए अधिकारियों को दिशा निर्देश देते हुए कहा कि जल्द से जल्द व्यवस्थाएं बनाई जाएगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री धामी ने रानी पोखरी पुल पर चल रहे बचाव कार्य और अन्य कार्यों का निरीक्षण किया और अधिकारियों से जानकारी ली। वहीं इस मौके पर मुख्यमंत्री धामी ने प्रभावित हुए रानी पोखरी और जौली ग्रांट के लोगों से भी मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने कहा कि पुल टूटने से जहां यातायात प्रभावित हुआ है तो वहीं लोग भी प्रभावित हो चुके हैं। आने जाने का एकमात्र रास्ता होने के कारण कुछ बाधा भी है, लेकिन जल्दी ही व्यवस्थाएं बना दी जाएगी।
कि हम अगले एक हफ्ते के अंदर लोगों के लिए आमन का रास्ता बना दें। रेलवे का अगले पाँच छः दिन हो जाए, इसलिए हमने तैयारी कर ली और अगले चार से पाँच महीने नए पुल का भी निर्माण हो जाएगा। इसे धनराशि से स्वीकृत और उसको जल्दी ही हम विचलन के माध्यम से कैबिनेट में लाके सीधे जो टेंडर की प्रक्रिया तो लंबी प्रक्रिया को हम थोड़ा शॉर्ट करके उसको सरलीकरण करके जल्दी से जल्दी उस प्रक्रिया पूरा करेंगे। अगले चार पाँच महीनों में नया पुल तैयार।
वहीं उत्तराखंड के पिथौरागढ़ के गांव में बादल फटने से दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई, जिसमें सात लोगों की गायब या मलबे में दबे होने की खबर आई है। रेस्क्यू टीम और स्थानीय लोग मलबे में दबे लोगों को निकालने की लगातार कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं मलबे में दबे एक शव को निकाला गया है। टीम को रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए रवाना कर दिया गया है। एन डी आर एफ की टीम जिला अधिकारी के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन में कार्य कर रही है। लोगों को सुरक्षित स्थानों पर लेकर जाया जा रहा है और जो भी जरूरी चीजें हैं, खाने से लेकर दवाई तक, उनको पहुंचाया जा रहा है।
सूचना प्राप्त हुई हुई थी उसके अनुसार लगभग सात लोगों के मिसिंग होने की संभावना थी, जिसमें से तीन बच्चियों की डेड बॉडीज रिकवर कर ली गई है। दो महिलाएं अभी भी हमारी ग्राम ये तोक जामुनी में मिसिंग हैं और ग्राम तोक सिरो उधार जो है वहां पर एक महिला और एक पुरुष मिसिंग है। तो ये मलबे में इनके दबे होने की संभावना है और एस डी आर एफ और पुलिस की टीम्स जो है सर्च ऑपरेशंस अभी कर रही है।
तोक जामुनी गांव जुमा तोक पर बादल फटने से वहां पर सात लोगों के गायब होने की या मलबे में दबे होने की सूचना प्राप्त हुई है। हमारी पूरी टीम वहां पर भेज दी गई है। जिलाधिकारी वहां चले गए हैं, N D R F, S D R F सारी टीमें वहां चली गई हैं और जो भी ज़रूरी वहां के लिए इंतजाम है वो किए जा रहे हैं।
तो उत्तराखंड में आफत की बारिश आई है। बादल फटने से एक ही गांव के सात लोग गायब हो चुके हैं। लगातार रेस्क्यू अभियान चलाया जा रहा है। मलबे में दबे एक शव को भी निकाला गया है। अलग अलग टीमों को रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए रवाना कर दिया गया है। एन डी आर एफ की टीम डी एम के साथ रेस्क्यू अभियान में काम कर रही है। लोगों को सुरक्षित स्थानों पर लगातार लिया पहुंचाया जा रहा है और जो भी जरूरी चीजें हैं, खाने से लेकर दवाई तक, उनको लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। वहीं आप पार्टी मुख्यमंत्री प्रत्याशी कर्नल कोटियाल ने देहरादून आराघर स्थित कार्यालय में प्रेस वार्ता की। साथ ही उन्होंने स्वास्थ्य को लेकर कैग रिपोर्ट के आधार पर उत्तराखंड सरकार से सवाल भी पूछे। कहा कि उत्तराखंड की जनता स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह हो रही है। बीजेपी सरकार, उन्होंने उत्तराखंड की बीजेपी सरकार पर भी वार करते हुए कहा कि आज भी राज्य के अस्पतालों में डॉक्टरों, दवाइयों और मशीनों का अभाव है। वहीं उन्होंने कहा कि हिमालय राज्य में सबसे कम छह दशमलव आठ फीसदी बजट और खराब व्यवस्थाएं उत्तराखंड राज्य में है। उत्तराखंड का हेल्थ सेक्टर हिमालय राज्यों में सबसे पीछे है।
पलायन जो कारण बन रहे हैं पलायन के, पहाड़ों से लोगों के जाने के, उनमें एक मेजर मुद्दा है, वो है हेल्थ, स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के लिए आ, सरकार को, जनता को बहुत ज़्यादा और ज़्यादा सपोर्ट दे करके सुविधाएं देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो रहा है। उत्तराखंड आज आ, पूरे इंडिया में वो राज्य बन गया है जो सबसे कम स्वास्थ्य की तरफ अपना खर्चा करता है, छह पॉइंट आठ परसेंट अपने जो एनुअल राजस्व है। हमें आज फॉरवर्ड पॉलिसी बनानी चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि स्वास्थ्य की जो सुविधाएं हैं वो पहाड़ में, रिमोट एरियाज में भी अवेलेबल।
उत्तराखंड प्रदेश कांग्रेस की गढ़वाल मंडल मीडिया प्रभारी गरिमा मेहरा दसौनी ने राज्य सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि एक तरफ राज्य सरकार के पास अपने कर्मचारियों को तनख्वाह देने तक के पैसे नहीं हैं और दूसरी तरफ बात करें तो लगातार बाजार से उधार उठाना पड़ रहा है, जिसकी वजह से आज मात्र बीस सालों में राज्य पर सत्तर हजार करोड़ का कर्ज हो चुका है। ऐसे में वे कौन से मानक हैं जिनके तहत महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के लिए राज्य सरकार ना सिर्फ स्टेट प्लान भेज प्लेन भेजती है बल्कि उसमें बैठकर दो मंत्री गार्ड ऑफ ऑनर भी उन्हें दिए जाते हैं। दसोनी ने कहा कि कोश्यारी महाराष्ट्र के राज्यपाल है तो महाराष्ट्र सरकार को उनके आने जाने के लिए व्यवस्था करनी चाहिए।
तो इस राज्य में जंगल राज की हद हो गई है। महाराष्ट्र के राज्यपाल को लेने के लिए उत्तराखंड सरकार सत्तर हजार करोड़ में डूबा हुआ उत्तराखंड सरकार यहाँ से स्टेट प्लेन भेजती है पूर्व मुख्यमंत्री भगत सिंह कोश्यारी को लेने, उसमें बैठकर जाते हैं दो काबीना मंत्री गार्ड ऑफ ऑनर देने के लिए। आखिर ये निजाम क्या कहता है? आपको उत्तराखंड राज्य को कर्ज में डुबाते हुए शर्म नहीं आती? अगर उनका खैर मुकदम करना है तो वो महाराष्ट्र की सरकार करे, उत्तराखंड की सरकार से या उत्तराखंड की जनता से उसका क्या मतलब है? आप लगातार किस लिए यहाँ के खर्च पे इजाफा करते चले?
तो मीडिया प्रभारी गरिमा मेहरा दसोनी ने राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि सरकार के पास अपने कर्मचारियों को सैलरी देने तक के पैसे नहीं हैं। ऐसे में कौन से मानक है जिसके लिए राज्य सरकार ना सिर्फ स्टेट प्लेन भेजती है बल्कि उसमें बैठाकर दो मंत्री को गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया जाता है। दसोनी ने कहा कि भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के राज्यपाल है तो महाराष्ट्र सरकार को उनके आने जाने की व्यवस्था करनी चाहिए। नैनीताल के आयुक्त कुमाऊं मंडल सुशील कुमार ने कहा कि वर्षा काल चल रहा है, इसलिए सभी अधिकारी सजग होकर काम करें और अपने अपने क्षेत्रों में पैनी नजर रखें, सभी उपलब्ध संसाधनों को अलर्ट मोड पर रखें। ये निर्देश सुशील कुमार ने मंडल के अधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिए। उन्होंने कहा कि अधिकारी अलर्ट मोड पर रहे ताकि किसी तरह की आपदा होने पर राहत और बचाव कार्य किया जा सके। आयुक्त ने मंडल के जिला अधिकारियों और अन्य अधिकारियों को निर्देश दिए कि वो उपलब्ध संसाधनों को अलर्ट मोड पर रखें और नियमित क्षेत्रों का भ्रमण भी करें। उन्होंने आगे कहा कि आपदा में धनराशि की जरूरत हो तो मांग करें ताकि आपदा प्रभावित क्षेत्रों में सहायता राशि वितरण और आपदा बचाव कार्य तेज गति के साथ हो सके।
तो नैनीताल के आयुक्त कुमाऊं मंडल सुशील कुमार ने कहा है कि बारिश का मौसम चल रहा है और ऐसे में सभी अधिकारियों को सजग होकर काम करना होगा और अपने अपने क्षेत्रों में पैनी नजर बनाए रखनी होगी। सभी उपलब्ध संसाधनों को अलर्ट मोड पर रखना होगा। ये निर्देश सुशील कुमार ने मंडल के अधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से दिए हैं। उन्होंने कहा कि अधिकारी अलर्ट मोड पर रहे ताकि किसी प्रकार की आपदा होने पर त्वरित राहत और बचाव कार्य किया जा सके। आयुक्त ने मंडल के जिला अधिकारियों और अन्य अधिकारियों को निर्देश दिए कि वो संसाधनों को अलर्ट मोड पर रखें और नियमित अपने अपने क्षेत्रों का भ्रमण भी करें। उन्होंने आगे कहा कि आपदा में धनराशि की जरूरत हो तो मांग करें ताकि आपदा क्षेत्रों में सहायता राशि बांटी जा सके और आपदा बचाव कार्य भी जल्द से जल्द तेज गति के साथ हो सके। देश भर में आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी को बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। अगर हम बात करें राजधानी देहरादून की, तो विष्णु विहार जगन्नाथ मंदिर के कार्य समिति के कार्यकर्ता सुशील मागो का कहना है कि जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जा रहा है और साथ ही कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइंस का भी पालन किया जा रहा है। भारत में आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व धूमधाम से मनाया जा रहा है।
देश में श्री कृष्ण जन्माष्टमी धूमधाम से मनाई जा रही है, उसको लेके आज मंदिर समिति के जो हमारे कार्यकर्ता हैं उनसे बात करते हैं, क्या क्या तैयारियां हैं, क्या क्या नाम है,
जगन्नाथ मंदिर समिति हमारे सुशील मग्गो। हाँ जी, अच्छा, हमारी जन्माष्टमी की तैयारियां हमारी पूर्ण तरह से अभी कंप्लीट हो चुकी हैं।
क्या तैयारी क्या तैयारियां हैं इस बार जन्माष्टमी है?
हम अपने सरकार की कोविड नियमों के अनुसार अपनी व्यवस्था को हमने सुचारू रूप से बनाया हुआ है। कोई भी भक्त हमारा मंदिर में आएगा बिना मास्क और बिना सैनिटाइज़र इस्तेमाल किए नहीं प्रवेश करेगा मंदिर के अंदर। और उसमें बैठने की भी व्यवस्था सुचारू रूप से हमने पूर्णतः कोशिश की है कि डिस्टेंस के अनुसार सबको बिठाया जाएगा। जितनी भी हमारे हो कैपेसिटी होगी उतने ही इसको अंदर हम भक्तों को अंदर लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको मालूम है कि आस्था का विषय है, आस्था के विषय में किसी के आगे हम जोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। इस आस्था में कोशिश यही रहेगी हमारी फिर भी कि हम हर एक को कोविड नियमों के अनुसार उसको हर एक भक्त को बिठाया जाए।
लेकिन उसके अनुसार हम प्रसाद की भी व्यवस्था हमने की है। पहले जैसे हमारे मंदिर में जन्माष्टमी के बाद खूब अच्छी तरह से प्रसाद और भंडारे की व्यवस्था होती थी, वो इस बार हमारे पिछले दो वर्ष से नहीं हो रही है। और इस बार भी थोड़ी व्यवस्था भगवान को सेवा करने की हमें मिली है, लेकिन हमें अत्यधिक भीड़ नहीं करनी। अत्यधिक भीड़ ना करते हुए भी हम प्रसाद की व्यवस्था हमने सु, सू, सूखा प्रसाद, जिसमें कि हमने हर चीज़ का पैकेट्स बना के रखे हैं, जो कि आपको भक्तों को जाते समय ही डिस्ट्रीब्यूट लाइन से डिस्ट्रीब्यूट होगा और उसमें पूर्णतः हमारा किसी भी प्रकार से भीड़ ना करने की व्यवस्था रहेगी हमारी।
जिस प्रकार से कोविड भी चल रहा है तो आप कैसे मैनेजमेंट कर रहे हो, कैसी व्यवस्थाएं बना रहे हो?
कोविड की जैसे आपको अभी भी बताया हमने, हमारी व्यवस्था पूरी रहेगी। जो भी हमारा भक्त आएगा, जो भी भक्त अंदर आएंगे, वो गेट पर सैनिटाइज से पहले हाथ साफ करके तभी अंदर प्रवेश करेंगे और मास्क अपना पहन करके आएंगे। अगर नहीं भी होगी तो मास्क की व्यवस्था हमारे मंदिर द्वारा होगी, आपको वहाँ पर मास्क दिया जाएगा बाहर, गेट के बाहर।
ये थे जगन्नाथ मंदिर समिति के कार्यकर्ता, जिनका साफ तौर से कहना है कि जन्माष्टमी भी मनाई जाएगी और कोविड का जो पालन है वो भी किया जाएगा। VIP News से मैं सचिन कुमार, देहरादून।
धर्मनगरी हरिद्वार में श्री कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। मंदिरों में सुबह से ही श्रद्धालुओं का तांता लगा है। वहीं हर की पौड़ी सहित सभी धार्मिक मंदिरों को भी सजाया जा रहा है। मंदिर में आज कृष्ण जन्माष्टमी के पर्व पर विशेष पूजा अर्चना की तैयारी भी की जा रही है और मंदिरों को विशेष रूप से भी सजाया गया है।
गोपाल को बहुत सुंदर सुंदर कपड़े पहनाए हैं और मुकुट से सजाया गया है उनको। और हमने अपने मंदिर में प्रसाद का बहुत अच्छा वितरण करा है। ये कृष्ण जी की कृपा से हमारे मंदिर में आज जन्माष्टमी का समारोह हो रहा है। करा रहे हैं कि एक तो सैनिटाइजर यहाँ पे रख लेंगे, जो भी आएगा उसके हाथ वाथ हम सैनिटाइज करेंगे। और सबको हमने बोला है कि जो भी है अपना मास्क लगा के आए और दूरी बना के रखें, जिससे कोरोना का देखो सबको ही है और ये सब अपना मास्क वास्क पहन के आए।
वर्षों की बात है, हम लोग इस मंदिर रामेश्वर महादेव मंदिर सामुदायिक स्थान मॉडल कॉलोनी में हम लोग हमेशा जो सामाजिक और हमारे धार्मिक आयोजन है वो आयोजन यहाँ पर करते आ रहे हैं। और गति वर्षों की बात इस वर्ष भी हम लोग जन्माष्टमी का आयोजन कर रहे हैं। और जैसा प्रशासन का आदेश है कि कोविड के नियमों का पालन करते हुए आपने कार्यक्रम को बनाना है, उसी रूप में हम लोगों ने बनाया है। सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का प्रयोग, इन सब की व्यवस्था हम लोगों ने यहाँ पर की हुई।
श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर पंचबद्री में से एक भविष्य बद्री धाम में आपको बता दें कि सुबह से ही भक्तों का तांता लगा हुआ है। हजारों की संख्या में श्री कृष्ण भक्त पहुंचे हैं। सुबह अभिषेक पूजा के साथ भगवान श्री भविष्य बद्री भगवान का पुष्प श्रृंगार किया गया है। पूरे मंदिर परिसर को फूलों से सजाया गया है। सुभाई गांव की स्थानीय महिलाओं द्वारा भगवान श्री हरिनारायण के भजनों पर नृत्य कर पूरे वातावरण को भक्तिमय बना दिया गया है। बद्रीनाथ धाम के दर्शन पर लगी रोक के चलते यहां आए सैकड़ों यात्री तो दूसरी तरफ युवाओं में भी गजब का जोश देखने को मिल रहा है। सभी युवक मंगल दल से जुड़े युवा बच्चे बुजुर्ग भगवान विष्णु के भोग प्रसाद की तैयारी में जुटे हुए हैं और धाम आने वाले सभी भक्तों को ग्रामीणों द्वारा विशाल भंडारे का भी आयोजन किया गया है। देहरादून सामाजिक कार्यकर्ता संजय कुमार ने एक प्रेस वार्ता कर राजपुर विधानसभा से अपनी दावेदारी पेश की है। आपको बता दें कि दो अक्टूबर से राजपुर विधानसभा में एक चुटकी नमक अभियान की शुरुआत कर पिछड़े और गरीब वर्गों को मुख्य धारा से जोड़ने का काम किया जाएगा और मलिन बस्तियों को मालिकाना हक दिलाने का काम भी करके अपने क्षेत्र में विकास को लेकर वो काम करेंगे। वहीं संजय सिंह ने कहा है कि जिसका नमक खाएंगे उसके प्रति वफादार रहेंगे।
जनता का शोषण हो रहा है, चाहे वो किसी नाम से, चाहे वो किसी नाम से। कम से कम जिस जनता का नमक खा रहे हैं, जिस जनता से पैसों से हम तनख्वाह ले रहे हैं, कम से कम उनका तो ध्यान रखें। पता चला हम माननीय मंत्री या विधायक बन जाते हैं तो जनता को तो वेट करना पड़ता है। मैं चाहता हूँ जिसका नमक खाया जाए उसके साथ नमक हरामी ना करे, नमक हलाली करी जाए। जो मैं शपथ लूँगा, जिस घर का नमक खाऊंगा, ये मेरा पूरा विश्वास करूँगा, रखने रखिएगा आप कि मैं जिस घर का नमक खाऊंगा तो नमक हरामी नहीं करूँगा, चाहे मुझे पार्टी छोड़नी पड़े, चाहे मुझे रिजाइन देना पड़े।
जोशीमठ के रविग्राम में एकमात्र खेल मैदान की भूमि खेल विभाग के नाम ट्रांसफर होने को लेकर आज से अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन तहसील प्रांगण में शुरू हो चुका है। पहले दिन धरने पर बैठने वालों में ओम प्रकाश डिमरी, विक्रम भूजवान आदि प्रमुख थे। पैनखंडा युवा संघर्ष समिति के बैनर तले हो रहे इस आंदोलन के तहत जोशीमठ के रविग्राम में खेल मैदान की ओर से उड्डयन विभाग से खेल विभाग को भूमि ट्रांसफर कर जल स्टेडियम के निर्माण की मांग को लेकर ये आंदोलन शुरू हुआ है।
वहीं उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारी ललित कांडपाल ने प्रदेश सरकार पर प्रदेश के सभी राज्य आंदोलनकारियों की उपेक्षा करने का आरोप लगाया। उन्होंने साढ़े चार साल में आंदोलनकारियों की सुध न लेने पर प्रदेश की बीजेपी सरकार पर आरोप लगाया है। यहां अपने आवास पर आयोजित प्रेस वार्ता में पत्रकारों से राज्य आंदोलनकारी ललित कांडपाल ने कहा कि जब से राज्य में बीजेपी की सरकार आई है तब से राज्य आंदोलनकारियों की उपेक्षा हुई है।
पूरी तरह से तो असंतुष्ट नहीं है हम, लेकिन जो कल्पना की थी हमने आंदोलन के दौरान कि कैसा राज्य बनेगा और राज्य आंदोलनकारियों को, यहाँ के लोगों को किस प्रकार बेनिफिट होगा, ये सब परिकल्पना थी। ये इसने किसी ने राज्य आंदोलनकारियों की भावनाओं के अनुरूप एक केवल एन डी तिवारी जी को छोड़ दें, उनके अलावा आज तक जितने भी मुख्यमंत्री आए कोई भी ऐसा कार्य नहीं कर पाया जिससे उत्तराखंड का हित हो। सब दिल्ली के हैं, दिल्ली के आदेश पर चलने वाले लोग हैं। एक तिवारी जी ने जरूर यहाँ पर सिडकुल हो गया, कई काम किए उनने, वो यहाँ पर वही सराहनीय कार्य है। और बाकी राज्य आंदोलनकारी की बात आज कोई नहीं पूछ रहा।
रुड़की पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने हरिद्वार रोड पर तीन बदमाशों के द्वारा तमंचे के बल पर चालक से ट्रक लूटने की घटना का बड़ा खुलासा किया है। और इतना ही नहीं, पुलिस ने घटना में शामिल वसीम नाम के एक लुटेरे को भी पकड़ा है, जबकि उसके दो साथी भागने में कामयाब हो गए। पुलिस ने लूटा गया ट्रक भी जब्त कर लिया है। वहीं पुलिस अब फरार हुए दोनों बदमाशों की तलाश में जुटी हुई है।
बीच का टाइम जो लगभग रात साढ़े बारह बजे हमारे थाने में सूचना मिली एक सौ बारह से जो है जो सोनाली पुल के पास जो है ये एक ट्रक लूटने का प्रयास जारी करके ट्रक ड्राइवर जो है तीन बदमाश थे, उनसे ये करके जो है बाहर निकल के थाने की सूचना दिया है। तत्काल रूप से हमारा जो चेतक मोबाइल है जो मौके पे था, कांस्टेबल भीमदत्त शर्मा एवं हेड कांस्टेबल मयंक सिंह है, इनका तत्काल रूप से हमने भेजा उधर और इंस्पेक्टर अपने टीम के साथ निकल गए थे। इसमें हमें जो चेतक मोबाइल का जो साहस कार्य से जो है हमें तुरंत सफलता।
वहीं नैनीताल में एक वाहन के सौ से दो सौ मीटर खाई में गिर जाने से चार लोग घायल हो गए। पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए रस्सी के सहारे घायलों को बड़ी मुश्किल से खाई से सड़क पर पहुंचाया, जहां से इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। आपको बता दें कि हनुमानगढ़ मंदिर के आगे एक सेंट्रो कार सड़क से लगभग सौ से दो सौ मीटर नीचे खाई में जा गिरी, जिसमें चार लोग सवार थे। फायर सर्विस यूनिट द्वारा जल्द ही खाई में पहुंचकर रस्सी की मदद से चारों को सुरक्षित निकालकर समय से अस्पताल पहुंचाया गया। बताया जा रहा है कि वाहन सवार दिल्ली के रहने वाले हैं। सरोवर नगरी में धुंध होने की वजह से ये हादसा हुआ था।
देश भर में आज जन्माष्टमी का पर्व बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। आपको बता दें कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म दिवस को जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। देखिए जन्माष्टमी पर हमारी स्पेशल रिपोर्ट।
पलके झुके और नमन हो जाए, मस्तक झुके और वंदन हो जाए। ऐसी नजर कहाँ से लाऊं मेरे कन्हैया कि आपको याद करूं और दर्शन हो जाए। श्री कृष्ण श्री मुरारी श्री बांके बिहारी, कान्हा का जन्मदिन आज का दिन बेहद खास है। कान्हा के नाम से आज हर तरफ शोर है। हर मंदिर हर तरफ केवल कान्हा ही कान्हा है। जहां देखो कान्हा के नाम से सराबोर है। मथुरा वृंदावन के साथ ही हर मंदिर को कान्हा के लिए सजाया गया है। कान्हा के नाम से जगत है, जहान है। आज पूरे देश में बहुत धूमधाम से कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जा रहा है। आज पूरे देश में हर तरफ धूमधाम ही धूमधाम है। हर साल भाद्रपद मास की अष्टमी तिथि को कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। आज के दिन के लिए न जाने कब से इंतजार किया जा रहा है। आज कृष्ण जन्माष्टमी का शुभ मुहूर्त रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से देर रात बारह बजकर चवालीस मिनट तक है। कुल अवधि पैंतालीस मिनट की है, जिसमें कान्हा को आप पूज सकते हैं। एक नन्हे बच्चे की तरह आपको आज कान्हा का ख्याल भी रखना है। आज के दिन के लिए झांकियां बनाई जा रही हैं। छोटे छोटे बच्चे श्री कृष्ण की, श्री राधा जी की पोशाक पहने हुए नजर आते हैं। स्कूलों में भी बच्चों को इसी पोशाक में बुलाया जाता है। मंदिरों में श्री कृष्ण के भजनों की हर तरफ धुन सुनाई देती है। हर कोई श्री कृष्ण की रास में पूरी तरह से लीन है। कान्हा के इस दिन के लिए हर कोई पहले से अपनी तैयारी रखता है। कान्हा के सुंदर सुंदर कपड़े, कान्हा की बांसुरी, कान्हा के गहने, सब कुछ तैयार है। बस अब कान्हा का श्रृंगार होगा। इसके बाद कान्हा को माखन और मिश्री में तुलसी मिलाकर भोग लगाया जाएगा।
आप खीर, पंजीरी, पेड़े आदि से भी कान्हा को भोग लगा सकते हैं, मगर इस बात का ध्यान रखें कि तुलसी के बिना श्री कृष्ण का भोग अधूरा माना जाता है। अब इंतजार है तो बस आज रात का। इन मनमोहक तस्वीरों को देखकर, इन मंदिरों में रोशनी को देखकर, इन चकाचौंध को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज का दिन कितना खास है। श्री कृष्ण श्री मुरारी मेरे बांके बिहारी का दिन। Bureau report, V I P news.
चलिए फिलहाल के लिए उत्तराखंड लाइव में मेरे साथ बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।